नमस्कार दोस्तों, pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर mahipal singh rathore और आज इस lecture में मैं आपके साथ चर्चा करूंगा अफ्रीका के एक बहुत ही कैरिज्मेटिक लीडर के बारे में, जिनके हत्या का ट्रायल अब जाकर उनकी मौत के कई दशकों बाद शुरू हुआ है। तो ये है burkina faso के ex president Thomas Sankara. Thomas Sankara को अफ्रीका का che guevara भी कहा जाता था। che guevara वो रिवोल्यूशनरी हैं जिन्होंने लैटिन अमेरिकी देशों में, खास करके क्यूबा, बोलिविया जैसे देशों में क्रांति लाने की कोशिश करी थी। कई जगह सफल थे, कई जगह असफल। तो इन्हें अफ्रीका का che guevara क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये भी बहुत ही कम उम्र में अपने देश burkina faso में एक रेवोल्यूशन लेकर आए थे, लेकिन इनकी हत्या कर दी गई 1987 में और इनकी हत्या का मुकदमा जो ट्रायल है वो अब जाकर शुरू हुआ है। अब सरकार ने वहां पर इनका ट्रायल स्टार्ट किया है। तो इनके जीवन के बारे में और साथ ही साथ ये ट्रायल क्यों इंपॉर्टेंट है burkina faso के लिए, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे हम आज इस lecture में। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आपको बताना चाहता हूं कि Unacademy ऐप पर आप मुझे इस आईडी पर जरूर फॉलो करें, क्योंकि वहां पर जो मेरे स्पेशल क्लासेस होते हैं which are completely free for everyone, उनको आप फॉलो कर पाएंगे, उनके नोटिफिकेशंस आपको प्राप्त होंगे। तो आने वाले मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे को 3 दिन करंट अफेयर्स के मॉक टेस्ट हैं। यहाँ पर मैं एमसीक्यूज सॉल्व करवाता हूँ, तो आप एमसीक्यूज सॉल्व करेंगे तभी आप एग्जाम में स्कोर कर पाएंगे। केवल करंट अफेयर्स पढ़ने से कुछ नहीं होता है। तो अक्सर मुझे स्टूडेंट्स कहते हैं कि एग्जाम्स के लिए क्वेश्चंस डिस्कस कीजिए, तो ये क्वेश्चंस मैं यहाँ पर डिस्कस कर रहा हूँ। रविवार को Unacademy Combat आ रहा है, ये मेगा कॉम्बैट है। इसमें हिस्सा लेने वाले हर व्यक्ति को स्कॉलरशिप में, स्कॉलरशिप मिलेगी, तो इसमें ज़रूर हिस्सा लें। पहले कमेंट में इसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। अनलॉक कोड अगर आपसे कोई मांगा जाता है तो you can use this code. अब आ जाते हैं हम हमारे टॉपिक पर। तो देखिए, सबसे पहले burkina faso की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए। तो अगर आप वेस्टर्न अफ्रीका को देखेंगे यहाँ पर, तो वेस्टर्न अफ्रीका के अंदर एक देश है burkina faso, जिसका कैपिटल है वागादुगु। तो थोड़ा सा अजीब सा नाम है, प्रोनाउंस करने में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, बट इसका सही प्रोनाउंसिएशन होता है वागादुगु। तो burkina faso पहले फ्रेंच टेरिटरी हुआ करता था, it used to be a French colony. लेकिन यहाँ पर आज़ादी के बाद कई सरकारें आई, कई तानाशाह आए, बहुत सारे कूडेटा यानी कि मिलिट्री सैन्य तख्ता पलट हुए, और इन्हीं में से एक तख्ता पलट में पावर में आए थे thomas sankara. 1983 में ये पावर में आए थे, 1983 में। लेकिन 1987 में यानी कि 1987 में इनकी हत्या कर दी जाती है। इनके साथ और भी 14 लोग थे, इनकी सरकार के मंत्री एटसेट्रा, जिनकी हत्या कर दी गई। और अब जिस व्यक्ति पर इनकी हत्या करने का आरोप लगा था वो इनके दोस्त और बाद में मतलब सो कॉल्ड दुश्मन बन गए, प्रेसिडेंट ब्लेस कंपौरे, इन पर आरोप लगा था। अब ये ब्लेस कंपौरे जो हैं, ये इनकी हत्या के बाद 27 साल तक burkina faso के मिलिट्री तानाशाह रहे थे, और इनके पावर में, पावर से जाने के बाद अब जाकर ये ट्रायल खोला गया है जिस पर इन पर आरोप लग रहा है कि इन्होंने ही अपने दोस्त और साथी thomas sankara की हत्या कर दी थी। 20वीं सदी की शुरुआत में लगभग पूरा पश्चिमी अफ्रीका फ्रांस की कॉलोनी हुआ करता था। इसे फ्रेंच वेस्ट अफ्रीका कहते थे। ये पूरी टेरिटरी जो आपको व्हाइट कलर में दिख रही है, this is French West Africa. कुछ टेरिटरीज यूके के पास थी जैसे कि नाइजीरिया एटसेट्रा, लेकिन इन सभी कॉलोनीज को धीरे धीरे आज़ादी मिलती है 20वीं सदी के सेकेंड हाफ में, यानी कि वर्ल्ड वॉर टू के कुछ सालों बाद। तो इसी क्रम में Burkina Faso को भी 1960 में आज़ादी मिलती है फ्रांस से, लेकिन तब इसका नाम रखा गया रिपब्लिक ऑफ अपर वोल्टा और इसका झंडा भी अलग था। ये नाम अपर वोल्टा क्यों रखा गया? क्योंकि यहाँ पर एक नदी बहती है जिसको वोल्टा नदी कहते हैं। इसकी कई ट्रिब्यूटरीज हैं जिसमें white Volta, red Volta, black Volta शामिल हैं। तो ये सभी आगे चलकर घाना में एक हो जाती हैं और घाना की मेन नदी है वोल्टा। तो लोअर वोल्टा तो बहती है घाना में, लेकिन जो अपर पार्ट है इस नदी का वो burkina Faso में बहता है, तो इसीलिए इसको अपर वोल्टा कहा जाता था। तो यहाँ पर आज़ादी के बाद एक के बाद एक कई तख्ता पलट होते हैं। तीन सैन्य तख्ता पलट हुए, उसके बाद चौथा तख्ता पलट जो है ये thomas sankara के द्वारा किया जाता है। अब संकारा एक मिलिट्री ऑफिसर थे, he was a very young military officer. केवल 33 साल की उम्र में ये सरकार में शामिल हो गए थे। पहले एक तख्ता पलट हुआ था, उसके अंदर ये गवर्नमेंट में शामिल थे, लेकिन फिर उस सरकार में इनके अपने साथियों से मतभेद हो गए, जिसके कारण ये फिर से एक और तख्ता पलट करके पावर अपने हाथ में ले लेते हैं। तो ये एक यंग आर्मी कैप्टन थे, मार्क्सिस्ट लेनिनिस्ट विचारधारा वाले थे, और इन्होंने सबसे पहला काम पावर में आने के बाद ये किया कि अपने देश का नाम बदला, बहुत सारे रिफॉर्म प्रोग्राम शुरू किए। तो अपर वोल्टा से नाम बदलकर इस एरिया का नाम कर दिया गया burkina Faso, क्योंकि अपर वोल्टा तो एक फ्रेंच कॉलोनियल नाम था, burkina Faso नाम इन्होंने रखा, जिसका मतलब वहां की लोकल भाषा में ये होता है the land of honest upright man, यानी कि सच्चे लोगों का देश burkina Faso. तो इन्होंने कोशिश करी तीन साल के अपने छोटे से कार्यकाल में कि एक इगैलिटेरियन सोशलिस्टिक गवर्नमेंट बने, महिलाओं के उत्थान के लिए काफ़ी कुछ किया जाए, इकोनॉमी को डेवलप किया जाए, इकोलॉजी के ऊपर ध्यान दें और पश्चिमी देश जैसे कि फ्रांस से आज़ादी पूरी तरह से मिल जाए, क्योंकि कहने को आज़ाद हो गया था ये देश, लेकिन अभी भी सारे पश्चिमी अफ्रीका के देश या जितनी भी पुरानी फ्रांस की कॉलोनीज थी वो सभी फ्रांस के या आईएमएफ जैसे संस्थानों के कर्ज में डूबे हुए थे। तो इनको धीरे धीरे समझ में आने लगा कि ये जितने भी रिफॉर्म प्रोग्राम्स मैं चलाना चाहता हूँ एज प्रेसिडेंट, ये मैं नहीं चला सकता क्योंकि हमारा देश कर्ज में डूबा हुआ है, बहुत ज़्यादा डेट था, there was huge sovereign debt, sovereign debt on these developing countries. अब आप सोच रहे होंगे कि लोन तो अच्छी बात है, पश्चिमी देश, वर्ल्ड बैंक ये लोन दे रहे थे तो इंफ्रास्ट्रक्चर ही डेवलप होगा, लेकिन आप इस बात को समझिए कि इन लोन्स के साथ ऐसी कंडीशन होती थी कि कॉन्ट्रैक्ट केवल पश्चिमी कंपनीज को जाएंगे, जिससे अल्टीमेट फायदा फ्रांस और अन्य अमेरिकी कंपनीज को ही होगा। इसे इकोनॉमिक्स में स्पेशल फिक्स कहा जाता है। तो पश्चिमी देशों का बहुत ज़बरदस्त इसमें बेनिफिट था। एक तो ये कि उन्हें इन्वेस्टमेंट करने को मिल रहा था, रिटर्न्स बहुत अच्छे हैं, और दूसरा रिटर्न्स गारंटीड हैं और उन्हीं की कंपनीज को ये सारे कॉन्ट्रैक्ट्स मिलने वाले हैं। तो इससे मार्केट में मोनोपोली हो गई और साथ ही साथ रिटर्न्स बहुत अच्छे आएंगे क्योंकि डेवलपिंग इकोनॉमी है तो बहुत तेज़ी से यहाँ पर रिटर्न आता है। तो एक किताब है, आप पढ़िएगा कभी इसको टाइम मिले तो, जेसन हिकल की द डिवाइड। इस किताब में ये बताया गया है कि किस प्रकार से ये पश्चिमी देश या वर्ल्ड बैंक जैसी संस्थाएं अपने लोन्स को डिफॉल्ट में नहीं जाने देती हैं, ये कभी घाटा नहीं खाने वाले हैं।
जब भी किसी देश का लोन डिफॉल्ट होने की स्थिति लगती है तो या तो वहां पर अमेरिका के द्वारा तख्ता पलट करवा दिया जाता है या फिर एक बहुत बड़ा रिस्क रहता है कि अमेरिका या कोई पश्चिमी देश वहां पर हमला कर देगा। और ऐसा कई देशों में इन्होंने किया है, जैसे कि ईरान हो, ग्वाटेमाला हो, कॉन्गो, चिली, इन कई देशों की सरकारें इन्होंने बदल दी जब सरकारें इनके फेवर में नहीं थी, जब सरकारों ने इन डेवलपिंग इकोनॉमीज की सरकारों ने धमकी दी कि हम लोन वापस नहीं चुकाएंगे, तो इन्होंने वहाँ सरकार ही बदल दी। सरकार तख्ता पलट करके ऐसे लोगों को पावर में लाया जाता है जो उनके फेवर के हों, यानी कि पश्चिमी देशों के या वर्ल्ड बैंक आईएमएफ के फेवर में हो, और अल्टीमेटली वो लोन चुकाया जाता है। तो ऐसा एक एग्जांपल मैं आपको बताता हूँ, 1902 में वेनेजुएला ने जब मना कर दिया कि हम अपना फॉरेन डेट नहीं चुकाएंगे, तो ब्रिटेन, जर्मनी, फ्रांस ने अपनी नेवी भेजकर देश के सभी बंदरगाहों को ब्लॉकेड कर दिया और अल्टीमेटली वो ऋण उन्होंने वसूला। 1916 में यूएस ने डोमिनिकन रिपब्लिक को इन्वेड किया और देश की पूरी कस्टम्स एजेंसी को अपने कंट्रोल में ले लिया ताकि वो अपना डेट फिर से ले सकें। और ये 25 साल तक चला था। 25 साल तक वो यूएस की नेवी ने डोमिनिकन रिपब्लिक के कस्टम्स को अपने कंट्रोल में रखा था। अब अगर आप चाहते हैं कि आईएमएफ के डेट ट्रैप्ड डेवलपिंग नेशंस पर मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊं तो आप बताइएगा। मुझे याद है मैंने एक आप लोगों से प्रॉमिस किया था, मतलब आपसे पूछा था कि अफ्रीका में इतना ऋण क्यों है, अफ्रीका के देश पुअर क्यों है, उस पर मैं वीडियो बनाऊंगा। तो उस वीडियो पर काम चल रहा है, वो आ जाएगा मंडे या ट्यूसडे को मैं उसको लेकर आऊँगा। तो अफ्रीका के देश गरीब क्यों हैं उस पर मैं वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। लेकिन अगर आप ये आईएमएफ के डेट ट्रैप पर वीडियो चाहते हैं तो अभी कमेंट में बताइएगा। अब फिर से आ जाते हैं हम thomas sankara पे। तो thomas sankara जब burkina faso के प्रेसिडेंट बनते हैं तो उन्हें सबसे पहली प्रॉब्लम यही समझ में आई कि देखो डेट बहुत बड़ा इशू है। और इन्होंने एक बहुत हिस्टोरिक स्पीच दी थी एडिस अबाबा में, जहां पर ऑर्गेनाइजेशन ऑफ अफ्रीकन यूनिटी का हेडक्वार्टर था। वहां पर इन्होंने ये स्पीच दी थी और ये बहुत अच्छे ओरेटर थे बाय the way, बहुत ज़बरदस्त भाषण दिया करते थे, he was very good orator. तो इन्होंने ये केवल सैंतीस छत्तीस साल के कुछ थे जब इन्होंने ये स्पीच दी थी और इन्होंने चैलेंज किया था फ्रांस को कि आप एक कॉलोनियल पावर हो और आप हमें आज़ादी देने के बाद भी पूरी तरह से आज़ादी नहीं दे पाए हो, और इसका कारण है डेट, यानी कि ऋण। Debt must be seen from the standpoint of its origin, and the origin of debt lies in colonialism. Our creditors are those who had colonized us before. They managed us then and they manage us now. We did not ask for this debt and therefore we will not repay it. Debt is neo-colonialism. It is cleverly managed reconquest of Africa. Each one of us becomes a financial slave. We are told to repay. We are told it is a moral issue, but it is not. The debt cannot be repaid. If we don't repay, the lenders will not die. This is for sure. But if we do repay, we will die. This is also for sure. तो इनकी स्पीच काफ़ी अच्छी थी और इसमें इन्होंने यही बात कही कि अगर हम अपना ऋण चुकाएंगे तो हम मर जाएंगे, लेकिन अगर ऋण नहीं चुकाया तो जिसने ऋण दिया है उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। और ये ऋण मेनली है क्यों, इसका कारण क्या है? क्योंकि आपने हमें कॉलोनाइज़ किया था। अगर आप कॉलोनाइज़ नहीं करते तो ये ऋण कभी होता ही नहीं। सबसे मेन मुद्दा यही है। तो संकारा की इस तरह की स्पीचेस के बाद पश्चिमी देशों को लगने लगा कि ये व्यक्ति काफ़ी डेंजरस है, इनके जो कम्युनिस्ट विचारधारा है ये, मतलब उस समय एक हवा ये बनाया गया कि कम्युनिस्ट विचारधारा को ये अफ्रीका में ले आएंगे। और मेनली इन्होंने जब ये कहा था कि burkina Faso का डेट मैं रीपे नहीं करूंगा, और जब राष्ट्रपति मना कर देता है कि देश का ऋण हम नहीं चुकाएंगे, तो फिर दूसरे देश भी इंस्पायर होते हैं। तो burkina Faso के पड़ोसी भी जो हैं वो इससे इंस्पायर होकर मना कर सकते थे कि हम भी ऋण नहीं चुकाएंगे। तो एक मूवमेंट बन रहा था पूरे अफ्रीका में जिसके अंदर ये बात चल रही थी कि पूरा अफ्रीका मना कर दे कि हम ऋण नहीं चुकाने वाले आईएमएफ का, पश्चिमी देशों का, जैसे कि फ्रांस एटसेट्रा। मेनली फ्रांस का ऋण था या फ्रांस के बैंकों का ऋण था। पश्चिमी देशों को ये बिल्कुल नहीं पसंद आया। ऑफकोर्स क्यों पसंद आएगा उन्हें, तो उन्होंने तख्ता पलट करा दिया और संकरा की हत्या करवा दी। इनकी हत्या होने से पहले इन्होंने एक स्पीच में बात कही भी थी कि मेरी हत्या हो सकती है, असैसिनेशन मेरा हो सकता है, और चाहे वो हो जाए, लेकिन हमें सबको मिलकर ये ऋण नहीं चुकाना चाहिए, क्योंकि अफ्रीका के लोगों के तन पर जो कपड़ा है वो यूरोप से नहीं आता है, जो हम खाते हैं वो हमारे खेतों में उगता है, वो यूरोप से नहीं आता है। तो इस तरह की इन्होंने स्पीच दी थी और हमें अगर आज़ादी और सम्मान के साथ जीना है तो हमें इसी तरह से जीना होगा। 15 अक्टूबर 1987 को जब ये स्पीच उन्होंने दी, उसके तीन महीने बाद ही उनकी हत्या कर दी गई, असैसिनेशन हो गया इनका। तख्ता पलट करने वाले इन्हीं के पुराने साथी थे मिलिट्री ऑफिसर ब्लेस कंपोरे। मुझे थोड़ा सा इनका नाम अच्छे से प्रोनाउंस करना नहीं आता, कोई फ्रेंच प्रोनाउंसिएशन जिसका अच्छा हो बता दीजिएगा। अब ये ब्लेस कंपोरे जिन्होंने अपने ही साथी की हत्या कर दी, अपने राष्ट्रपति की हत्या कर दी, साथ में और भी कई लोगों की हत्या करी गई, राष्ट्रपति भवन में घुसकर गोलियां मार दी गई और बाद में उनको कहाँ दफनाया आज दिन तक ये भी नहीं पता है। ब्लेस कंपोरे उसके बाद लगभग 27 साल तक पावर में रहते हैं। 2014 में इनका तख्ता पलट होता है, तब तक ये पावर में रहे। अब उस समय कंपोरे ने ऑफिशियल रीजंस क्या दिए कि मैंने thomas sankara की हत्या क्यों करी या फिर पावर अपने हाथ में क्यों लिया, क्योंकि ये burkina Faso के संबंध दूसरे देशों से खराब कर रहे थे, खास करके फ्रांस, और फ्रांस के साथ अच्छे संबंध हमारे देश के लिए बहुत जरूरी है, ऐसा इन्होंने कहा था। लेकिन thomas sankara की जो हत्या है वो burkina Faso के इतिहास पर एक बहुत बड़ा काला धब्बा है। इन्हें पैन अफ्रीकनिज्म का एक आइकन माना जाता है, एक लीडर माना जाता है, और आज दिन तक इस देश के ऊपर ये काला धब्बा था कि इन्होंने अपने राष्ट्रपति, इतने शानदार आइकॉनिक राष्ट्रपति की हत्या कर दी। और आज भी उनके शब्द बिल्कुल सही हैं। आज 35 साल बाद भी अफ्रीका के लगभग सभी देशों पर बहुत ज़्यादा कर्जा है। पहले कर्जा फ्रांस का था, अब चाइना का है। देश चेंज हो गए लेकिन अभी भी कर्जा तो यूं का यूं बरकरार है। और संकारा की मेमोरी में अफ्रीकन राइजिंग्स ने एक कैंपेन स्टार्ट किया था, jubilee for climate debt cancellation को लेकर फिर से एक कैंपेन चल रहा है कि ये ऋण को कैंसिल किया जाए। और अब जाकर 2014 में जब कंपाओरे को पावर से हटाया गया, उसके बाद वहां पर नई सरकार बनी है, तब जाकर thomas sankara की पूर्व राष्ट्रपति की हत्या को लेकर एक ट्रायल ओपन किया गया है। और ट्रायल किस पर चल रहा है? एक तो कंपाओरे पे और दूसरा जनरल गिलबर्ट डिएंडेरे। नाम हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, पर ये यहाँ दो पूर्व सैनिक ही हैं जो इनके साथ थे, उनकी हत्या, इन्होंने इनकी हत्या करी थी और इसको लेकर ये केस चल रहा है। कंपाओरे जो हैं ये पूर्व राष्ट्रपति बन चुके हैं और ये देश छोड़कर जा चुके हैं, इन्होंने ट्रायल का बॉयकॉट कर दिया है। ये तो खुद पड़ोसी देश आइवरी कोस्ट में भागकर असाइलम मांग चुके हैं और वहाँ की नागरिकता ले चुके हैं। तो ये तो अब burkina Faso के नागरिक भी नहीं है, तो ये कह रहे हैं कि मैं तो आपके देश का नागरिक ही नहीं हूँ।
ये ट्रायल शुरू हुआ था 11 अक्टूबर को, लेकिन कुछ घंटे बाद ये प्रोसीडिंग्स टाल दी गई क्योंकि बीस हज़ार डॉक्यूमेंट्स हैं जिनको अभी एनालाइज करना है। तो अब 25 अक्टूबर को फिर से हियरिंग स्टार्ट होगी। तो देखते हैं कि इसमें होता क्या है ट्रायल में। लेकिन इस ट्रायल का शुरू होना अपने आप में एक बहुत बड़ी घटना है burkina Faso के इतिहास में। और बेसिकली ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ये था कि आप thomas sankara और ये जो डेट वाला पूरा सिस्टम है इसके बारे में जानकारी हासिल कर सकें। बाय the way, जो दूसरे अक्यूज्ड हैं डिएंडेरे, ये तो ऑलरेडी जेल में है, इनके खिलाफ एक अलग ही केस चल रहा है, वो हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसी के साथ ये lecture मैं समाप्त करता हूँ। अगर आप यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Unacademy के माध्यम से आप भारत के बेस्ट एजुकेटर्स से लाइव पढ़ सकते हैं। यहाँ पर प्लस और आइकॉनिक दो प्रकार के कोर्सेज हैं, दो सब्सक्रिप्शंस हैं, इनकी डिटेल्स आप यहाँ देख सकते हैं। जो भी एग्जाम की रिक्वायरमेंट है वो हम यहाँ पर इस कोर्स के माध्यम से आपको अवेलेबल कराते हैं। सभी कोर्सेज पर टेन परसेंट डिस्काउंट आपको मिलेगा अगर आप महिपाल कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। ऑप्शनल के कोर्सेज भी यहाँ हैं और ऑप्शनल और जीएस का जो कंबाइंड कोर्स है उस पर अभी बहुत अच्छा एक ऑफर चल रहा है। इसमें आपको one year course fifty seven thousand rupees का पड़ेगा। इसमें आपको टेस्ट सीरीज, मटेरियल सब कुछ साथ में फ्री दिया जाएगा। याद रखिए ये टेन परसेंट डिस्काउंट आपको तभी मिलता है जब आप कोड यूज़ करते हैं, तो अगर नहीं करेंगे तो टेन परसेंट प्राइस ज़्यादा देगा पड़ेगा। तो don't do that, get the one year subscription जिसमें आपको ऑप्शनल और जीएस दोनों की तैयारी हो जाए एक साल की। अगर आप 2022 को टारगेट कर रहे हैं, जून में प्रीलिम्स है, तो नाइन मंथ सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, it will cost you forty five thousand rupees. और अगर केवल मेंस दो हज़ार इक्कीस देना है तो तीन महीने का सब्सक्रिप्शन अवेलेबल है फॉर ट्वेंटी एट थाउजेंड रुपीज़। जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो उसके बाद आप प्लस कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे कि मेरा NCERT polity plus course अभी चल रहा है, इसकी दो क्लासेस हो चुकी हैं, इसको आप ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। सारे कोर्सेज पर ई एम आई ऑप्शन अवेलेबल है, do check out the E M I option. इसको कैसे अवेल करना है, वीडियो के नीचे जो पहला लिंक है गूगल फॉर्म, उस पर क्लिक कीजिए। टेस्ट सीरीज वन ईयर सब्सक्रिप्शन के साथ फ्री में आपको अवेलेबल होगी। उसके अलावा नए बैचेस जो हैं वो हर बुधवार को बनते हैं, तो ट्वेंटी सेवन अक्टूबर से नए बैचेस बन रहे हैं। Mains answer writing batches already ongoing है। ऑप्शनल का के जो बैचेस हैं वो स्टार्ट हो चुके हैं ट्वेंटी फर्स्ट से। ट्वेंटी टू और ट्वेंटी थ्री की जो पूरी जर्नी है वो हमने मैप आउट कर दी है एस्पिरेंट्स के लिए। लाइव मेंटरिंग प्लेटफॉर्म चालू हो चुका है। तो thank you very much for watching this, have a great day.